हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सुलेखा और मनोज की एक 20 साल की बेटी होती है जिसका नाम वर्षा होता है। वर्षा गांव के कॉलेज में पढ़ने जाया करती है और उसके माता-पिता दोनों गांव में लोगों की शादी ब्याह में जाकर खाना बनाया करते हैं। अरे सुलेखा बहन, मनोज भाई, आपके हाथ के बने इस खाने की खुशबू तो बहुत ही कमाल की आ रही है।
अरे हो ना हो, हमारी बेटी की शादी में आए सारे मेहमान आज भर भर कर तारीफ करके जाएंगे आपकी, देखना आप।
धन्यवाद भाई साहब।
हाँ, धन्यवाद भाई साहब, धन्यवाद बहन जी।
सुलेखा और मनोज के हाथ का खाना खाकर शादी में सभी मेहमान उनकी तारीफों के पुल बांधने लग जाते हैं। बांधते भी क्यों ना, सुलेखा और मनोज दोनों के हाथों में अलग सा ही जादू होता है। उनके हाथ के बने खाने को खाकर सभी उसके दीवाने हो जाते हैं। वर्षा बिटिया, जा जाकर पढ़ाई कर ले, क्यों मुझे देख रही है तू खाना बनाते समय? माँ, मुझे आपको यूँ खाना बनाते हुए देखना बहुत अच्छा लगता है। आप जिस तरह से खाना बनाती हो वो देखना बहुत पसंद है मुझे।
अरे वर्षा बिटिया, इसी बात पर कल तुम हमारे लिए कुछ बनाओ। वैसे भी तुम्हारी परीक्षा भी खत्म हो चुकी है और तुम्हें कल की छुट्टी भी है।
ठीक है पापा, मैं आप दोनों के लिए कल आप दोनों के जैसी कढ़ी चावल बनाकर खिलाऊंगी। वर्षा अगले दिन कढ़ी चावल बनाती है। उसके हाथ का कढ़ी चावल खाने के बाद मनोज और सुलेखा का चेहरा खुशी से चमक उठता है। वर्षा बिटिया, तुमने ये क्या बनाया? तुम्हारे बनाए हुए ये कढ़ी चावल तो बहुत ही स्वादिष्ट हैं।
हाँ वर्षा बिटिया, एकदम अपनी माँ की तरह ही बनाई है तुमने कढ़ी चावल, मजा आ गया इसे खाकर।
धन्यवाद माँ पापा, खाइए ना और लीजिए, ये लीजिए ना, और कढ़ी लीजिए, चावल भी बहुत सारे हैं। मनोज और सुलेखा ने अपनी बेटी वर्षा की पढ़ाई के लिए एक अमीर सेठ बलजीत से पैसे कर्ज लिए थे, लेकिन सही समय पर वो उसे वो पैसे चुका नहीं पाते, जिस कारण बलजीत बहुत गुस्सा हो जाता है।
तुझे मैंने जरूरत के समय पर पैसे दिए थे, लेकिन तूने तूने क्या किया? लेते वक्त तो बड़ा वक्त पर आया था, लेकिन देने के वक्त पर तेरे हाथ पीछे क्यों हट गए हैं? अब बोल। बलजीत सेठ, मैं जानता हूं मेरी गलती है। मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको आपके पैसे सही समय पर सूद समेत लौटा दूंगा, लेकिन मैं अपना वादा निभाने में असफल रह गया।
बलजीत सेठ, हमें बस एक और महीने की मोहलत दे दीजिए, हम आपके सारे पैसे लौटा देंगे ब्याज के साथ, बस एक महीना और।
हाँ बलजीत सेठ, हम आपसे विनती करते हैं। नहीं, अब मुझे कुछ नहीं सुनना है। चलो, अब तुम दोनों को मेरे साथ चलना ही पड़ेगा। मेरे घर पर नौकर बनकर रहोगे तुम दोनों, मेरे पैरों तले। क्या?
मनोज और सुलेखा को ना चाहते हुए भी बलजीत के घर पर नौकर बनकर रहना पड़ता है। जब वर्षा कॉलेज से घर लौटती है तब उसे पड़ोसन से पता चलता है कि उसके माता-पिता को बलजीत ने अपने घर पर नौकर बनाकर रखा है।
क्या? हाँ वर्षा, अब तुम्हें ही पैसों का बंदोबस्त करके अपने माता पिता को उस बलजीत सेठ के चंगुल से छुड़वाना होगा। तुम ही अपने माँ पापा की इज़्ज़त को फिर से लौटा सकती हो। हाँ काकी, मैं अपने माँ और पापा को उस दुष्ट बलजीत सेठ के चंगुल से छुड़वा कर ही रहूँगी। वो दोनों मेरे माता पिता हैं और वो किसी के पैरों की धूल कभी नहीं बन सकते। मैं खूब मेहनत करूँगी और जल्द से जल्द पैसे इकट्ठा करके अपने माँ और पापा को वहाँ से मान सम्मान के साथ वापस लाऊँगी। वर्षा ठान लेती है कि वो कुछ न कुछ काम करेगी, लेकिन गाँव में उसे कहीं भी कोई पार्ट टाइम जॉब नहीं मिलता। पड़ोसन उसे कढ़ी चावल बेचने की सलाह देते हैं। कढ़ी चावल? हाँ वर्षा, कढ़ी चावल। मैंने एक दिन तुम्हारे हाथ का बना कढ़ी चावल देखा था। सुलेखा बहन बता रही थी कि तुम तो हूबहू उन्हीं की तरह बनाया करती हो। हाँ, एकदम वैसा ही बनाया था। इसीलिए अब तुम कढ़ी चावल बेचना और देखना कितनी तरक्की होगी तुम्हारी। हाँ। लेकिन मैं कहाँ बेचूँगी कढ़ी चावल? मेरे पति अब इस दुनिया में नहीं रहे। उनकी ऑटो रिक्शा मेरे आँगन में वैसी ही पड़ी हुई है। तुम उस ऑटो रिक्शा को चला चला कर जगह जगह जाकर कढ़ी चावल बेच सकती हो। ठीक है काकी, धन्यवाद मुझे इतनी अच्छी सलाह देने के लिए और साथ ही मुझे काका की ऑटो रिक्शा देकर मेरी मदद करने के लिए। अरे उसमें कौन सी बड़ी बात है बेटा, तुम भी तो मेरी बेटी जैसी ही हो। जाओ बेटी, अपने माँ और पापा के सम्मान को वापस लाना है तुम्हें। हाँ काकी। पड़ोसन के स्वर्गवासी पति की ऑटो रिक्शा चलाते हुए वर्षा अब कॉलेज के बाद कढ़ी चावल बेचने लगती है और जगह जगह जाकर कढ़ी चावल बेचने से उसकी खूब प्रगति होने लगती है। कढ़ी चावल ले लो, कढ़ी चावल, एक बार खाओगे तो दीवाने हो जाओगे। कढ़ी चावल, कढ़ी चावल, वर्षा का स्पेशल कढ़ी चावल।
अरे वाह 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 वाह, क्या बात है। ऐसी कड़ी चावल तो आजकल के इस नए जमाने में मिलना बहुत ही मुश्किल है।
अरे लगता है इनमें डाले हुए मसाले तुमने अपने हाथों से पीसे हैं। हाँ।
तभी तो ये इतने स्वादिष्ट और मज़ेदार लग रहे हैं। मुझे और एक प्लेट कड़ी चावल दे दो।
जी जी लीजिए ना, ये लीजिए। वर्षा ऐसे ही गाँव की हर एक गली में ऑटो रिक्शा ले जाती है और कढ़ी चावल बेचती है और इस प्रकार वो बहुत अच्छे पैसे कमाने लगती है और उसने पंद्रह से बीस दिनों में ही ढेर सारे पैसे जोड़ लिए होते हैं। मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि मैंने पंद्रह से बीस दिनों के समय में इतने सारे पैसे कमा लिए हैं, वो भी केवल कढ़ी चावल बेचकर। अब मैं इन पैसों से अपने माँ और पापा को उस मूर्ख बलजीत सेठ के चंगुल से आज़ाद कर दूँगी। कल सुबह ही मैं उसके घर जाऊँगी।
वर्षा उन पैसों को एक कनस्तर में रख देती है और सो जाती है। ये सब एक चोर ने खिड़की से देख लिया होता है और वर्षा के सोने के बाद वो चोर छुप के वर्षा के घर में घुसता है और उस कनस्तर को चुरा ले जाता है। अगली सुबह जब वर्षा उठती है, तब वो उस कनस्तर को गायब देख हैरान रह जाती है। ये क्या? मेरा कनस्तर? वो कनस्तर कहाँ चला गया जिसमें मैंने पैसे रखे थे? ये क्या? खिड़की रात में खुली थी? अरे नहीं, इसका मतलब मेरे पैसे किसी ने चोरी किए हैं। नहीं नहीं। वर्षा बहुत परेशान हो जाती है और उसका रोना निकल आता है। अब मैं क्या करूँगी? कैसे छुड़ाऊँगी अपने माँ पापा को बलजीत सेठ के घर से? <laughs> तभी वहाँ पर अचानक से पड़ोसन आ जाती है। अरे क्या हुआ बिटिया, तुम रो क्यों रही हो? काकी, मेरा कनस्तर जिसमें मैंने सारे पैसे रखे थे वो चोरी हो चुका है। क्या? चलो बेटी, अभी पुलिस थाने चलो, हम दोनों वहाँ जाकर पुलिस कंप्लेन करेंगे और फिर तुम्हें तुम्हारे पैसे वापस मिल जाएँगे। हाँ काकी, पुलिस चोर को जरूर पकड़ लेगी। वर्षा और पड़ोसन घर के बाहर निकल ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर एक अमीर आदमी आकर वर्षा को पूरे 300 लोगों के कढ़ी चावल का ऑर्डर देता है।
आश्रम में मुझे कड़ी चावल देने हैं। सुना है इस गाँव के सबसे बढ़िया कड़ी चावल बनाती हो तुम।
पूरे 300 लोगों का कढ़ी चावल? अरे वाह, इसका मतलब तुम्हारे पंद्रह दिन की मेहनत, जितने पैसे ही मिलेंगे तुम्हें इस ऑर्डर से। अब जो हुआ सो हुआ, चोर पैसे चुरा कर ले गया, लेकिन तुम्हें दुखी होकर अपनी हिम्मत नहीं हारनी है। और अब जो नया मौका मिला है उसका पूरा लाभ उठाकर अपना काम अच्छे से करना है। हाँ काकी। पड़ोसन भी उस दिन वर्षा की मदद करती है और वर्षा समय पर वो ऑर्डर पूरा करके कमाए हुए पैसों से अपने माँ पापा को बलजीत सेठ के चंगुल से आजाद करती है। कुछ दिनों बाद गांव की पुलिस उस चोर को भी पकड़ लेती है और वर्षा को वो पैसे भी वापस मिल जाते हैं। वर्षा अपनी पढ़ाई के साथ साथ कड़ी चावल बेचना जारी रखती है और खूब तरक्की करती है।
शिवा एक गरीब और अनाथ लड़का था। गरीब होने के बाद भी शिव लोगों की मदद किया करता था। वो अपना गुजारा करने के लिए लोगों के छोटे मोटे काम किया करता था। ऐसे एक दिन शिवा अपनी झोपड़ी के सामने झाड़ू लगा रहा था। तभी वहाँ एक लड़का आता है जो बेहद गंदा हो रखा था। वो शिवा के आगे फूट फूट कर रोने लगता है। उसको रोता देख शिवा उसके पास जाता है और उससे रोने की वजह पूछता है।
क्या हुआ भाई, तुम इस तरह रो क्यों रहे हो? कोई बात है क्या?
क्या बताऊँ भैया, मैं यहाँ नया हूँ, लेकिन यहाँ आते ही कुछ लोगों ने मुझे मेरा बैग छीन लिया, पैसे छीन लिए और मुझे बहुत मारा। अब मुझे समझ नहीं आ रहा मैं बिना पैसे के अपने घर कैसे जाऊँगा।
उस लड़के की बात सुनकर शिव उसके आंसुओं को पूछता है और बोलता है।
भाई तुम चिंता मत करो, तुम अपने घर ज़रूर जाओगे। मेरे पास कुछ पैसे रखे हुए हैं, मैं वो पैसे तुम्हें दे देता हूँ। तुम उन पैसों से अपने घर चले जाना। लेकिन मैं ऐसे तुम्हारे पैसे नहीं ले सकता। तुम्हें भी तो उसकी ज़रूरत होगी ना। ज़रूरत तो हर इंसान को किसी न किसी की होती ही है। इंसान की ज़रूरत है, आज तक खत्म नहीं हुई है, पर कोई बात नहीं। मदद करने से इंसान को जो सुकून और खुशी मिलती है, वो शायद किसी भी चीज़ में नहीं है। तुम यहीं रुको, मैं अभी आता हूँ।
इतना बोलकर शिवा अपने घर के अंदर जाता है और अपने घर से पैसे लाकर उस लड़के के हाथ में थमा देता है। वो पैसे लिए लड़का वहाँ से जाने लगता है और जाते जाते वो मुस्कुराते हुए अपने मन में बोलता है।
लोगों की बातें सच थी। ये मूर्ख इंसान सच में मूर्ख है। इसको तो इंसानों की परख ही नहीं है। बेवकूफ़ कहीं का। इसको तो बेवकूफ़ बनाना चुटकियों का खेल है।
वो लड़का मुस्कुराते हुए वहाँ से चला जाता है तो वहीं बेचारा शिवा अपने घर में जाता है और खाने के बर्तन को देखने लगता है कि खाने का बर्तन पूरी तरह से खाली पड़ा हुआ था। ये देख वो शिव जी की मूर्ति के पास जाता है और हाथ जोड़कर बोलता है।
हे प्रभु, आज मेरे घर में खाने को अन्न का दाना तक नहीं है, लेकिन मैं हार नहीं मानूँगा। मैं भले ही भूखा सो जाऊँगा, लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि मैंने किसी की मदद की।
इतना बोलकर शिवा सो जाता है, लेकिन शिवा की दयालुता कैलाश पर्वत पर बैठे शिव जी और नंदी देख रहे थे। शिवा का ये रूप देख नंदी शिव जी से बोलते हैं।
हे प्रभु, ये मनुष्य कितना भोला है, साथ ही ये आपका परम भक्त भी है। आप अपनी परम भक्त को इस तरह भूखे पेट सुला रहे हैं, ये आपको शोभा नहीं देता। नहीं नंदी, हम अपने परम भक्त को भूखा नहीं सुला सकते। हम अपने परम भक्त की हमेशा परीक्षा लेते हैं और हम शिवा की भी परीक्षा अवश्य लेंगे। परंतु प्रभु, आप और कितनी परीक्षा लेंगे बेचारे की? लोग तो उसे ठग कर जा रहे हैं। तुम बस देखते जाओ नंदी।
इतना बोलकर शिवजी अपने हाथों से एक प्रकाश उत्पन्न करते हैं और शिवा की झोपड़ी के सामने कुएँ में पानी की जगह सोना चांदी आ जाता है। सुबह जब शिवा सोकर उठता है तो वो देखता है कि कुएँ में पानी की जगह सोना चांदी है। ये देख शिवा की आँखें चमक उठती हैं।
हे प्रभु, ये मैं क्या देख रहा हूँ? मेरे कुएँ में पानी की जगह ये सोना चांदी कहाँ से आ गया? जो भी है, मैं इन सोने चांदी का क्या करूँगा? इससे तो अच्छा यह होगा कि मैं उन गरीबों की मदद कर दूँ जिन्हें खाने पीने के लाले पड़ रहे हैं।
इतना बोलकर शिवा अपने कुएं में से कुछ सोना चांदी लेकर दुकान पर जाता है और उन्हें बेचकर गरीबों के लिए कपड़े और खाना ले आता है। इस तरह वो उन सोना चांदी से गरीबों की मदद करता, परंतु खुद के लिए कुछ नहीं खरीदता। ऐसे ही समय बीतता है और बीतते समय के साथ कुएं का सोना चांदी खत्म होकर एक बार फिर उसमें पानी भर जाता है। लेकिन अब भी शिवा लोगों की मदद करता। ये देख एक बार फिर भगवान नंदी शिवजी से बोलते हैं।
देख रहे हैं आप प्रभु, आपके परम भक्त के अंदर जरा भी लालच नहीं है। वो स्वयं भूखा रह जाता है, लेकिन वो छोटे बच्चों को या गरीब लोगों को भूखा सोने नहीं देता। आपने उसके सामने सोना चांदी रखा, परंतु उसने उस सोने चांदी से गरीब लोगों की ही मदद की। तुम सही बोल रहे हो नंदी।
इतना बोलकर मुस्कुराते हुए शिवजी एक बार फिर अपना चमत्कार दिखाते हैं और शिवा के झोपड़ी को एक सोने का महल बना देते हैं। परंतु जब शिवा अपनी झोपड़ी को एक सोने का महल में देखता है तो वो उसको देख हैरान हो जाता है।
ये कैसा अजीब चमत्कार है? मेरी एक टूटी फूटी झोपड़ी एक सोने के महल में कैसे तब्दील हो सकती है? मैं इस महल में नहीं रह सकता जो इंसान मिट्टी से जुड़ा है। भला वो इस सोने के महल में कैसे रह सकता है? मैं इस सोने के महल का त्याग करता हूँ और मैं अपने शिवजी के शिवलिंग के साथ यहाँ से दूर चला जाऊँगा।
इतना बोलकर शिवा अपने सोने के महल में जाता है और शिव जी की मूर्ति लिए वहां से जाने लगता है। पर तभी उसकी आंखों के सामने एक चमचमाती रोशनी आती है और उस रोशनी में से निकलते हैं शिव जी।
मैं मान गया शिवा, तुम मेरे परम भक्त हो। तुम्हारे अंदर कोई लालच नहीं है। मैं तुम्हारी एक छोटी सी परीक्षा ले रहा था और तुम उस परीक्षा में पास हुए। बताओ, तुम्हें क्या चाहिए? प्रभु, मुझे कुछ नहीं चाहिए। अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हैं तो आप मुझे हमेशा के लिए अपना आशीर्वाद दे दीजिए। आप अपना हाथ मेरे सिर पर रख दीजिए और मुझे ये वरदान दीजिए कि मैं इसी तरह गरीब लोगों की मदद करूं, ताकि उन गरीबों को किसी चीज की दिक्कत न हो। आप मुझ पर अपना आशीर्वाद यूं ही बरकरार रखना। मैं आपकी शरण में रहकर हर उस इंसान की मदद करना चाहता हूं जो इंसान खुद को बेसहारा और लाचार समझता है।
शिवा की बात सुनकर शिव जी के चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है और वो अपने हाथों से रोशनी निकालकर शिवा को आशीर्वाद देते हुए कहते हैं।
तथास्तु पुत्र, परंतु ये जो महल है, ये हमने तुम्हें एक छोटा सा उपहार दिया है, तुम इसे स्वीकार करो। प्रभु, ये तो सब मोह माया है, मुझे कुछ नहीं चाहिए। सिवाय आपकी शरण के मैं सोने चांदी का क्या करूंगा?
वही जो तुम अब तक करते आए हो, लोगों की मदद। तुम इस भेंट को स्वीकार करो और मैं तुम्हें वरदान देता हूँ कि आने वाले समय में यह महल कोई मामूली महल नहीं, बल्कि जाना माना सिद्ध मंदिर कहलाएगा और इस मंदिर के पुजारी तुम और तुम्हारे वंशज रहेंगे। तथास्तु।
इतना बोलकर शिवजी वहां से चले जाते हैं। जैसे ही शिवजी वहां से जाते हैं, उन्हीं के स्थान पर अपने आप एक शिवलिंग प्रकट हो जाता है। ये देख शिवा के चेहरे पर एक लंबी सी मुस्कान आ जाती है और वो उस महल को अपना लेता है और उस महल को ही अपनी किस्मत समझ उसमें रहने लगता है। रौनकपुर कहकर एक गांव में गरीब सुधा अपने अपाहिज पति विश्वनाथ और छोटे बेटे चिंटू के साथ रहती है। वो एक अमीर घराने में काम करने जाती है। उस अमीर आदमी का नाम राजेंद्र होता है। राजेंद्र अपनी बीवी मीनाक्षी और छोटे बेटे क्रिश के साथ रहता है। उनका खाद का व्यापार होता है। ओ सुधा रानी, यहाँ आराम फरमाने आती हो या काम करने? आंगन में ही धूप सेकती रहोगी तो हो गए सारे काम जल्दी से। अ, नहीं नहीं मेम साहब, मैं तो बस पौधों को पानी डाल रही थी। वो माली आज छुट्टी पर है ना। हाँ हाँ जानती हूँ, लेकिन सारे काम जल्दी जल्दी करो, बहुत धीरे धीरे काम करती हो तुम। ऐसा ही रहा तो मैं तुम्हारी तनख्वाह में से पैसे ही काट दूंगी, समझी तू? नहीं नहीं मेम मेम साहब, मैं सारे काम करूंगी ठीक से, आप चिंता मत कीजिए। बस वो पिछले हफ्ते से तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, इसीलिए मैं धीरे धीरे काम कर रही हूँ। हाँ हाँ वो सब मुझे नहीं पता, मैं तुम्हारे बहाने सुनने के लिए नहीं बैठी हूँ यहाँ पर। हाँ, आधे घंटे बाद मेरे कमरे में मेरा खाना भिजवा देना। जी जी ठीक है मेम साहब। मीनाक्षी और राजेंद्र घर के गरीब नौकरों के साथ बड़ी सख्ती से पेश आते रहते हैं। ऐसे ही कुछ दिनों बाद जब गणेश उत्सव का पावन पर्व आने वाला होता है तभी जी इस बार तो हम पूरे घर को एकदम आलीशान तरह से सजाएंगे, देखने वाला देखते ही रह जाएगा, और मूर्ति भी एकदम सुंदर और महंगी लाएंगे।
हाँ हाँ मीनाक्षी, मेहमानों को लगना भी तो चाहिए कि हम कितने अमीर हैं। तुम चिंता मत करो, मैं खर्चे में कोई कमी नहीं करूंगा। हम बहुत राजसी तरीके से मनाएंगे इस बार का गणेशोत्सव।
तभी वहां सफाई कर रही सुधा राजेंद्र और मीनाक्षी से कहती है, साहब, मेम साहब, मुझे भी अपने घर पर गणेश जी की स्थापना करनी है। मुझे थोड़े पैसों की ज़रूरत थी। क्या आप मुझे कुछ पैसे दे सकते हो? उन्हें आप तनख्वाह में काट लेना। चिंटू बहुत जिद करेगा और मेरा भी मन है बहुत गणेश जी को घर पर लाने का। नहीं, हम तुम्हें तनख्वाह की तारीख से पहले एक रुपए नहीं देंगे।
हाँ, जाओ जाकर काम करो, कुछ नहीं मिलने वाला तुम्हें।
साहब, मेम साहब, ऐसा मत कहिए। गणेश उत्सव है, जैसे आप अपने घर में गणेश जी की स्थापना करोगे ठीक उसी तरह मुझे भी करनी है। बस पैसे हाथ में नहीं है इस बार थोड़ा।
तो अब हम क्या करें? हमें कुछ नहीं पता, हम तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकते। लेकिन मेम साहब। लेकिन वेकिन कुछ नहीं, अब ज्यादा दिमाग मत खाओ मेरा और निकलो यहाँ से, चलो यहाँ से। फालतू का दिमाग खाती रहती है बेवकूफ कहीं की। मीनाक्षी और राजेंद्र दोनों ही सुधा को पैसों की मदद करने से इनकार कर देते हैं। घर जाकर जब सुधा का बेटा चिंटू उससे पूछता है,
मामा, हम इस बार गणेश जी की स्थापना करेंगे ना घर पर? अपने हाँ आपने पिछले साल मुझसे वादा किया था। आप आप अब आप अपना वादा निभाना होगा आपको। हाँ मुझे भी गणेश उत्सव मनाना है, खीर और मोदक खाना है। हम एकदम धूमधाम से मनाएँगे गणेश उत्सव। हाँ।
मुझे माफ कर देना बेटा, हम इस बार गणेश उत्सव इतनी धूमधाम से नहीं मना पाएंगे जैसे तू चाहता है। ये सुनकर चिंटू बहुत निराश हो जाता है। अगले दिन जब सुधा राजेंद्र और मीनाक्षी के बंगले की छत पर सफाई कर रही होती है, तभी वो देखती है कि उनका बेटा क्रिश छत पर खेलते खेलते गिरने वाला होता है। क्रिश, क्रिश! सुधा फौरन अपना काम छोड़कर क्रिश को बचाने जाती है और वक्त रहते ही वो उसे छत से गिरने से बचा लेती है। हाँ, क्रिश बेटा आप ठीक तो हो ना? आ- आपको कहीं कोई चोट तो नहीं आई ना?
नहीं सुधा आंटी, मैं ठीक हूँ। Thank you aunty.
तभी वहां पर राजेंद्र और मीनाक्षी आते हैं और क्रिश अपने माता पिता को बताता है कैसे सुधा ने वक्त रहते ही उसकी जान बचाई।
क्या कह रहे हो? इस सुधा ने तुम्हारी जान बचाई?
हाँ डैडी, मेरा पैर स्लिप होने वाला था, लेकिन इन्होंने मेरी जान बचा ली। सुधा आंटी बहुत अच्छी है।
हाँ, कुछ अच्छी नहीं है ये ये बस अच्छा बनने का नाटक कर रही है। इसी ने तुम्हें यहाँ गिराने की कोशिश की होगी ताकि ये हमारी नजरों में अच्छी बन सके।
मीनाक्षी एकदम सही कह रही है कृष्ण बेटा, इस दो कौड़ी की नौकरानी की ये चाल हमें बहुत अच्छे से समझ आ गई है। इसे लगा होगा कि हम इसकी इस हरकत से खुश होकर इसे पैसों की मदद करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला।
साहब ये आप दोनों क्या कह रहे हैं? आखिर मैं पैसों के लिए ये सब क्यों करूंगी? आप दोनों को जरूर कोई गलतफहमी हुई है। मेरे दिल में कोई खोट नहीं है, ना ही पैसों का लालच। अरे चुप रह तू, अच्छे से जानते हैं हम तुम जैसे गरीब और गंवार लोगों को। अमीरों को कैसे अपने झांसे में फंसाते हो तुम। तुम लोगों ने इसमें महारत हासिल की होती है, लेकिन हम तुम्हारे झांसे में नहीं फंसने वाले, समझी तुम? चलो निकलो अब यहाँ से, और कल से मेरे घर पर आने की कोई जरूरत नहीं है, हम नई काम वाली रख लेंगे। ऐसा मत कीजिए मेम साहब, अगर आपने मुझे काम से निकाल दिया तो मैं अपना घर कैसे चला पाऊंगी? आप तो जानती ही है ना कि मेरे पति अपाहिज है और मेरा एक छोटा बेटा है। साहब, साहब समझाइए ना मेम साहब को, ऐसा मत कीजिए, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ।
तुमने सुना नहीं मीनाक्षी ने क्या कहा? निकल जाओ यहां से, वरना हम तुम्हें धक्का मारकर बाहर निकाल देंगे।
बेचारी सुधा को अपनी गलती ना होने के बावजूद भी वहां से निकलना पड़ता है। वो रोते हुए घर जाती है। हे गणपति बप्पा, आप तो विघ्नहर्ता हो, आप मेरी मदद क्यों नहीं कर रहे हैं? ये सब क्या हो रहा है मेरे जीवन में? ऊपर से ये सब देख गणेश जी को बहुत बुरा लगता है।
मैं जानता हूँ सुधा, तुम मेरी भक्त हो और तुम हार मानने वालों में से नहीं हो।
सुधा निराश न होकर अपने हाथों से गणेश जी की प्रतिमा बनाने लगती है।
सुधा, तुम्हारा काम छूट गया है, फिर भी तुम इतना मुस्कुरा रही हो।
जी, क्योंकि मैं जानती हूँ मेरे गणेश जी ज़रूर कुछ ना कुछ करेंगे। मेरी भक्ति में कोई कमी नहीं रही है और गणेश जी को अपने इस भक्त की मदद करनी ही होगी। सुधा को अपने गणेश जी पर पूरा भरोसा था। वो साधारण रूप से ही सही, लेकिन घर में फूलों की सजावट करके गणेश जी की स्थापना करती है और थोड़ी सी खीर और मोदक बनाती है। माफ करना चिंटू, राशन ना होने के कारण मैंने सिर्फ ये एक कटोरी खीर और दो मोदक ही बनाए हैं।
कोई नहीं, कोई बात नहीं माँ, आज गणेश जी का दिन है, आप ही उन्हें भोग लगा दीजिए, उनका पेट भरने से मेरा भी भर जाएगा।
ओ, मेरा बच्चा।
कितना समझदार हो गया है तू बेटा। गणेश जी तुझे बहुत सारी खुशियां और सफलता दे, यही मेरी कामना है।
धन्यवाद पापा, मेरी तो बस यही कामना है कि आप जल्द से जल्द ठीक हो जाओ।
तभी उनके द्वार पर एक भिखारी आता है और वो खीर और एक मोदक मांगता है।
आज गणपति बप्पा का दिन है, मुझे भी उनका प्रसाद दे दे। दो चम्मच खीर और एक मोदक मिल जाता तो मेरा मन तृप्त हो जाता बेटी।
ओह, खीर और मोदक दोनों भी थोड़े ही हैं, कोई बात नहीं, आइए ना काका, अंदर आइए, थोड़ी खीर और एक मोदक है, खाइए। सुधा उस भिखारी को घर में बुलाकर उसे खीर और मोदक देती है, जिसे खाने के बाद वो भिखारी गणेश जी में परिवर्तित हो जाता है। ये देख तीनों के होश उड़ जाते हैं और तीनों गणेश जी को प्रणाम करते हैं। आह, गणेश जी आप?
ये तो चमत्कार ही हो गया। गणपति बप्पा मोरया।
गणपति बाप्पा मोरया।
गणपति बप्पा मोरया।
मेरी भक्त पीड़ा में होकर भी उसने मेरी स्थापना की, मुझे खीर और मोदक का भोग चढ़ाया। सच में मैं तुम्हारी भक्ति से बहुत प्रसन्न हुआ हूं सुधा।
धन्यवाद गणेश जी।
ये लो, ये तुम्हारे लिए।
गणेश जी के इतना कहने से अचानक सुधा का कच्चा मकान एक आलीशान महल में बदल जाता है और साथ ही विश्वनाथ भी ठीक हो जाता है। ये परिवर्तन देख सभी चकित हो जाते हैं।
धन्यवाद गणेश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद गणेश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद गणेश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अब तुम्हें किसी भी चीज की परेशानी नहीं होगी। अब मैं चलता हूं।
इतना कहकर गणेश जी वहां से अदृश्य हो जाते हैं और जहां एक तरफ गरीब सुधा और उसका परिवार अमीर हो जाता है, वहीं राजेंद्र और मीनाक्षी का बिजनेस ठप पड़ जाता है और वो गरीब हो जाते हैं। गणेश जी अपने भक्त के साथ इंसाफ करके बुरे लोगों को सजा दे देते हैं और फिर सुधा और उसका परिवार खुशी खुशी रहने लगता है।
जग में भगवान शिव और माता पार्वती की प्रेम कथा निश्चय ही ब्रह्मांड की एक सच्ची प्रेम कथा है। सती के विरह में शिव जी की दयनीय दशा हो गई। वो हर पल सती का ही ध्यान करते हैं और उनकी चर्चा में व्यस्त रहते हैं। उधर सती ने भी शरीर का त्याग करते समय संकल्प किया था, मैं राजा हिमालय के यहाँ जन्म लेकर शंकर जी की अर्धांगिनी बनूँगी। अब जगदम्बा का संकल्प व्यर्थ होने से तो रहा। वो उचित समय पर राजा हिमालय की पत्नी मैना के गर्भ में प्रविष्ट होकर उनकी कोख में से प्रकट हुई।
पर्वतराज की पुत्री होने के नाते हमारी संतान हमारी पुत्री पार्वती कहलाएगी।
हर तरफ खुशी और हर्षोल्लास का परिसर हो गया। रानी मैना और राजा हिमालय ने पार्वती की खूब अच्छे से परवरिश की और उसमें सारे गुण भरे। जब पार्वती बड़ी होकर सयानी हुई तो उनके माता-पिता को अच्छा वर तलाश करने की चिंता सताने लगी। हम अपनी पुत्री पार्वती का विवाह एक अच्छे और नेक इंसान के साथ कराएँगे। राजा जी, हमारी बेटी को अच्छा वर मिलेगा या नहीं?
अवश्य रानी साहिबा, हमारी पुत्री पार्वती के लिए हम ऐसा वर चुनेंगे जिसमें गुणों की कोई कमी नहीं हो और वो हर तरह से सर्वश्रेष्ठ हो।
एक दिन अचानक देवर्षि नारद राजा हिमालय के महल में आ पहुँचे और पार्वती को देख कहने लगे।
नारायण नारायण। राजा जी, आपकी पुत्री पार्वती का विवाह तो शंकर जी के साथ ही होना चाहिए। अगर आप मुझसे पूछें तो मेरे हित में देवों के देव महादेव ही सभी दृष्टि से राजकुमारी पार्वती के लिए योग्य हैं।
जब पार्वती के माता-पिता को सारी बात पता चलती है कि साक्षात जगत माता सती ही उनकी संतान के रूप में प्रकट हुई हैं, तब उनकी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं होता। वो मनी मन अपने भाग्य को सराहने लगते हैं। ये तो अलौकिक है, अकल्पनीय है। साक्षात माता सती हमारी पुत्री बनकर आई है। मेरी मेरी कोख से पुनर्जन्म हुआ है उनका।
हाँ रानी साहिबा, इससे बड़ी खुशी का अवसर और कोई हो ही नहीं सकता। हम सच में भाग्यशाली हैं।
माता आदि शक्ति का दूसरे जन्म लेने का एकमात्र उद्देश्य था और वो था महादेव से विवाह। एक दिन अचानक भगवान शंकर सती के विरह में घूमते घूमते उसी प्रदेश में जा पहुँचे और पास ही के स्थान गंगावतरण में तपस्या करने लगे। जब राजा हिमालय को इसकी जानकारी मिली तो वो पार्वती को लेकर शिव जी के पास गए। वहाँ राजा ने शिव जी से विनम्रता पूर्वक अपनी पुत्री को सेवा में ग्रहण करने की प्रार्थना की। शिव जी ने पहले तो आनाकानी की।
परंतु पार्वती की भक्ति देखकर वो उनका आग्रह ना टाल सके। शिव जी से अनुमति मिलने के बाद तो पार्वती प्रतिदिन अपनी सखियों के साथ महादेव की सेवा करने लगी। वो हमेशा इस बात का ध्यान रखती थी कि शिव जी को किसी भी प्रकार का कष्ट न हो। वो हमेशा उनके चरण धोकर चरणोदक ग्रहण करती हैं। इसी तरह पार्वती को भगवान शंकर की सेवा करते हुए दीर्घ समय व्यतीत हो गया। परंतु पार्वती जैसी सुंदर बाला को इस प्रकार एकांत में सेवा लेते रहने पर भी शंकर के मन में कभी विकार नहीं हुआ। वो सदा अपनी समाधि ही निश्चल रहते। उधर देवी देवताओं को तारक नाम का असुर बड़ा दुख देने लगा। ये जानकर कि शिव के पुत्र से ही तारक की मृत्यु हो सकती है। सभी देवी देवता शिव पार्वती का विवाह कराने की चेष्टा करने लगे।
नारायण नारायण। यदि आदि शक्ति और भोलेनाथ का विवाह हुआ तो विवाह के बाद उनके पुत्र के हाथ ही तारकासुर का वध हो जाएगा। किंतु ब्रह्मदेव, महादेव और पार्वती के विवाह कैसे होगा?
सभी देवी देवता विष्णु जी के पास इस दुविधा का हल मांगने गए तभी।
इस सब में हमारी सहायता केवल कामदेव ही कर सकते हैं।
शिव को पार्वती के प्रति आकर्षित करने के लिए देवताओं ने कामदेव को शिव जी के पास भेजा। परंतु पुष्प युद्ध का पुष्प बाण भी शंकर के मन को आकुल ना कर सका। उल्टा कामदेव उनकी क्रोधाग्नि से भस्म हो गए। इसके बाद शंकर भी वहाँ से कैलाश की ओर चल दिए। पार्वती को शंकर की सेवा से वंचित होने का बड़ा दुख हुआ। उनको निराश न होकर अब की बार नल द्वार शंकर को संतुष्ट करने की मन में ठानी। उनकी माता रानी मैनावती ने उन्हें नल के माध्यम से समझाकर बहुत मना किया, लेकिन पार्वती पर इसका कोई असर नहीं हुआ। अपने संकल्प से वो तनिक भी विचलित नहीं हुई। वो घर से निकल पड़ी और शिखर पर तपस्या करने लगी, जहाँ शिव जी ने तपस्या की थी। ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। तभी से लोग उस शिखर को गौरी शिखर कहने लगे। वहाँ उन्होंने पहले वर्ष फलाहार से जीवन व्यतीत किया, दूसरे वर्ष वो पर्ण यानी वृक्षों के पत्ते खाकर रहने लगी और फिर तो उन्हें पर्ण का भी त्याग कर दिया और इसीलिए वो अपर्णा कहलाई। इसी प्रकार पार्वती ने पूरे तीन हज़ार वर्ष तक घोर तपस्या की। उनकी कठोर तपस्या को देख ऋषि मुनि और अन्य सभी देवी देवता भी दंग रह गए।
नारायण नारायण। हे ब्रह्मदेव, मुझसे तो माता पार्वती की यह दशा देखी नहीं जा रही। महादेव तो अपनी समाधि में लीन है। हाँ ब्रह्मदेव, यदि शिवजी यूँ ही अपनी समाधि में लीन रहे और माता पार्वती को उनकी तपस्या का फल नहीं दिया तो इस समस्त संसार को तारकासुर के आतंक से मुक्त करना कठिन हो जाएगा।
अंत में शिवजी का आसन हिला। उन्होंने पार्वती की परीक्षा के लिए पहले सप्त ऋषियों को भेजा और पीछे स्वयं वटुवेश धारण कर पार्वती की परीक्षा के लिए प्रस्थान किया। जब उन्होंने सब प्रकार से जाँच परख करके देख लिया कि पार्वती की उनमें अविचल निष्ठा है, तब तो वो स्वयं को अधिक देर तक छिपा न सके। वो तुरंत अपने असली रूप में पार्वती के सामने प्रकट हुए।
अपना नेत्र खोलो पार्वती,
महादेव!
मैं तुम्हें पाणी ग्रहण का वरदान देता हूँ।
उन्होंने पार्वती को पाणी ग्रहण का वरदान दिया और वहाँ से अदृश्य हो गए। पार्वती अपने तप को पूर्ण होते देख घर लौट आई और उन्होंने अपने माता पिता को सब कुछ बताया। अपनी दुलारी पुत्री की कठोर तपस्या को फलीभूत होता देखकर माता पिता के आनंद का ठिकाना नहीं रहा। उधर शंकर जी ने सप्तऋषियों को विवाह का प्रस्ताव देकर राजा हिमालय के पास भेजा और इसी प्रकार विवाह की शुभ तिथि तय हुई। विवाह के लिए गंगा, यमुना, सरस्वती, कृष्ण सभी देवियाँ माता पार्वती का श्रृंगार करने पहुँची। महादेव को उनके भक्त तैयार करने लगे और फिर महादेव अपने गले में नर मुंडों की माला डाले हुए, पूरे शरीर पर भस्म लिपटे हुए, अपने नंदी बैल पर सवार होकर सभी देवताओं, गणों और भूतों की बारात लेकर माता पार्वती के महल की ओर निकल पड़े। इस अवसर पर सभी बाराती खुशी से नाच गा रहे थे। तभी अपने होने वाले दामाद शंकर की आरती के लिए द्वार पर आरती की थाली लिए खड़ी रानी मैनावती जब शिव के बदन पर भस्म लिपटा हुआ देखती हैं और उन्हें भूत प्रेत के साथ आते देखती हैं, तब वो अत्यंत घबरा जाती हैं। मैं ये विवाह नहीं होने दूँगी। मैं अपनी फूल सी बच्ची, अपनी पार्वती को एक अघोरी से विवाह नहीं करने दूँगी। इस अघोरी के पूरे बदन पर भस्म लिपटी हुई है और तो और इसके साथ ही भी भूत प्रेत हैं। मैनावती बेहोश हो जाती है, लेकिन बाद में जब उसे होश आता है तब, माँ, आप महादेव का ये रूप देख भयभीत ना होइए। इस संसार का सबसे रौद्र रूप भी वही है और सबसे सुंदर रूप भी वही है।
रानी मैनावती, आप निश्चिंत रहिए, महादेव के अनेक रूप हैं और आपके हेतु मैं महादेव को इस संसार के सबसे मनमोहक रूप में सजाकर आपके समक्ष लाऊँगा।
भगवान विष्णु ने भगवान शिव को उनके चंद्रशेखर रूप में सजाया, जो इस संसार का सबसे सुंदर एवं मोहक रूप है।
विवाह में सभी को महादेव का ये रूप देख अत्यंत प्रसन्नता हुई और रानी मैनावती भी उन्हें देख मंत्रमुग्ध हो गई। इसके पश्चात ब्रह्मदेव ने माता पार्वती और महादेव का विवाह करवाया। विवाह के पश्चात ब्रह्मदेव के वरदान स्वरूप महादेव और देवी पार्वती के पुत्र कार्तिकेय के द्वारा तारकासुर नामक असुर का अंत हुआ। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएँ कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।